गति सौ शब्द प्रति मिनट। डिक्टेशन शुरू होने में समय शेष है पाँच सेकेंड। Ready, start. एक टीवी न्यूज़ एंकर की गिरफ्तारी को लेकर छत्तीसगढ़ पुलिस और यूपी पुलिस आमने सामने खड़ी नज़र आई। यह दुर्भाग्यपूर्ण भले हो, कोई नई बात नहीं रह गई है। कुछ समय पहले बीजेपी नेता तेजिंदर सिंह बग्गा को पकड़ने आई पंजाब पुलिस ने जिस तरह सुबह सुबह उन्हें उनके घर से उठाया और फिर दिल्ली और हरियाणा पुलिस ने उस प्रयास को नाकाम किया, उसे भी भुलाया नहीं जा सकता। हालाँकि छत्तीसगढ़ पुलिस का ताज़ा ऑपरेशन इस मामले में अलग ज़रूर है कि इस बार पुलिस टीम गिरफ्तारी वारंट लेकर आई थी, मगर स्थानीय पुलिस को सूचित करने की ज़रूरत उसने भी महसूस नहीं की। मामला कांग्रेस नेता राहुल गांधी के वायनाड दफ्तर में हुई तोड़फोड़ की घटना पर दिए उनके बयान को उदयपुर में हुई टेलर की हत्या से जोड़कर दिखाने का है। न्यूज़ चैनल ने इसे मानवीय भूल बताते हुए इस पर माफ़ी मांग ली है, लेकिन छत्तीसगढ़ पुलिस को मामले की तह तक जाना ज़रूरी लग रहा है। समस्या सिर्फ यह है कि ऐसे तमाम मामले मूलतः राजनीतिक हैं। खास पार्टी को रुचने वाले मामले में उस पार्टी द्वारा शासित कई राज्यों में एफआईआर दर्ज करा दी जाती है। अगर सामने वाले की किस्मत अच्छी हुई और उसके राज्य में दूसरी पार्टी का शासन हुआ तो कुछ हद तक बचाव हो जाता है, जैसा टीवी एंकर के मौजूदा मामले में नज़र आ रहा है। उन्हें अपने बीजेपी शासित राज्य की पुलिस से काफ़ी सहयोग मिला। उसके उलट जब गुजरात के युवा नेता जिग्नेश मेवानी को पकड़ने असम की पुलिस आई तो उन्हें स्थानीय प्रशासन से ऐसा कोई सहयोग नहीं मिला, क्योंकि दोनों राज्यों में एक ही पार्टी की सरकार थी। लगभग ऐसी ही स्थिति फार्मेसी स्टूडेंट निखिल भामरे और मराठी अभिनेत्री केतकी चितले की हुई, जिन्हें एनसीपी नेता शरद पवार से संबंधित फेसबुक पोस्टों की वजह से जेल जाना पड़ा। जाहिर है, किसी लोकतांत्रिक समाज में पुलिस को इस तरह से सत्तारूढ़ दल का एजेंडा अपने हाथ में लेकर उसे जैसे-तैसे आगे बढ़ाने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। लेकिन पुलिस का नियंत्रण राजनीतिक नेतृत्व के हाथों में होता है और आज की तारीख में कोई भी राजनीतिक दल इस तरह का लोकतांत्रिक अंकुश बर्दाश्त करने के मूड में नहीं दिखता। ऐसी स्थिति में गेंद स्वाभाविक रूप से सुप्रीम कोर्ट के पाले में आ जाती है। अन्य राज्यों में पुलिस कार्रवाई को लेकर सीआरपीसी के प्रावधान पूरी तरह स्पष्ट नहीं हैं। यह अस्पष्टता सुप्रीम कोर्ट ही दूर कर सकता है। यह भी ध्यान देने की बात है कि सुप्रीम कोर्ट के स्पष्ट दिशा-निर्देश के बावजूद एक ही मामले में अलग-अलग राज्यों में एफआईआर दर्ज कराने के मामले बढ़ते जा रहे हैं। यह जांच की प्रक्रिया को ही सजा बना देने का स्पष्ट उदाहरण है। उम्मीद करें कि सुप्रीम कोर्ट जल्द ही दखल देकर मामले को और बिगड़ने से रोकेगा। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने इस्तीफे की घोषणा कर दी है, लेकिन वे कुर्सी पर शरद ऋतु तक टिके रहना चाहते हैं। उनकी इच्छा है कि इस्तीफे का ऐलान भले हो गया हो, तीस नवंबर तक इस्तीफा न दें और उसके बाद ही उनका उत्तराधिकारी चुना जाए। लेकिन उनकी कंजर्वेटिव पार्टी में जिस तरह की बगावत हो रही है, उसे देखते हुए लगता यही है कि उन्हें अपना पद तुरंत छोड़ना पड़ेगा। पार्टी के करीब साठ सांसद जो सरकार में किसी न किसी पद पर थे, इस्तीफा दे चुके हैं। यह मांग भी जोर पकड़ रही है कि जॉनसन से तुरंत इस्तीफा लिया जाए और उनकी जगह एक कार्यवाहक प्रधानमंत्री नियुक्त किया जाए। स्टॉप।